सभी हमारे प्यारे दोस्तों को जय हिंद, नमस्कार, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग का पढ़ाई भी अच्छे तरीके से चल रहा होगा। आज हम लोग जीके का क्लास थर्ड करने वाले हैं। आप लोग को मालूम ही है कि हम लोग दो क्लास कर चुके हैं और वो दो क्लास आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जो भी लोग उस क्लास को नहीं देखे हैं जाकर देख लीजिए, प्लेलिस्ट हम बना चुके हैं, आप लोग क्लास को देख सकते हैं और सभी को आपको याद भी जरूर करना है, ठीक। और जो भी लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्लास अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में क्लास को शेयर जितना हो सके आप लोग जरूर कीजिएगा। चलिए हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं आज का। कल हम लोग जो है क्या पढ़े थे आपके इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट आपके जो जगह के कौन से जगह पर क्या है, इन सभी के बारे में आप लोग को हम कल पढ़ाए थे। उसके बारे में आपको कुछ बाकी रह गया था, उसको पहले हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद आगे और भी नए टॉपिक आपको देखने को मिलेंगे। डेली हम लोग नए नए टॉपिक पढ़ते हैं, जैसा कि आप लोग को मालूम है, जो डेली क्लास देखते हैं उन, उनको मालूम है। सबसे पहले है सांची का बौद्ध स्तूप। सांची का बौद्ध स्तूप कहाँ है? मध्य प्रदेश में। कहाँ है सांची का बौद्ध स्तूप? कहाँ है? मध्य प्रदेश में। गिर राष्ट्रीय उद्यान, गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? गुजरात में। राष्ट्रीय उद्यान जो नेशनल पार्क जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं, ये आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपके एग्जाम में प्रीवियस जो एग्जाम हुए हैं आपके Assam rifles के, उसमें पूछे गए थे और आगे भी आपसे पूछे जा सकते हैं, तो इसलिए आपको इसको याद जरूर जरूर रखना है। गिर राष्ट्रीय उद्यान कल भी हम आप लोग को काजीरंगा पढ़ाए थे, मानस पढ़ाए थे राष्ट्रीय उद्यान, तो उसके बारे में आपको कल बताए थे। घना पक्षी बिहार, घना पक्षी विहार कहाँ है? राजस्थान में। Jim Corbett national park, Jim Corbett national park कहाँ है? उत्तराखंड में। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये ये सभी आपके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ही हैं, कोई ऐसा नहीं है कि छोड़ने वाला है, सभी को आपको याद करना है। सांची का बौद्ध स्तूप मध्य प्रदेश, गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात, घना पक्षी विहार Rajasthan, Jim Corbett national park Uttarakhand. एक सींग वाला गेंडा कांजी काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? एक सींग वाला गेंडा कहाँ पाया जाता है? कांजी काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में। और आपको कमेंट करके बताना है कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है, क्योंकि कल हम आपको क्लास में हम बताए थे, तो देखते हैं कितने लोगों को याद है। बताइए काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है और एक सींग वाला गेंडा जो है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। बे, बेतला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? झारखंड में। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? कर्नाटक में। और वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? बिहार में। तो आप लोग जल्दी जल्दी बताइए कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो आपको कहाँ है। तो आप लोगों को बता दें ये कहाँ है? असम में। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? असम में। एक सींग वाला गेंडा काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में आपको देखने को मिलेगा। तो ये हम लोग पढ़े अभी कुछ इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान के बारे में। अब हम लोग चलते हैं देश के बारे में, देश के राजधानी और उसके मुद्रा के बारे में। ठीक, तो जापान का क्या है, जापान की राजधानी क्या है? जापान की राजधानी टोक्यो है और इसकी मुद्रा जो है वो येन है। आपको बता दें कि मुद्रा से रिलेटेड भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसलिए आपको जो है मुद्रा का, किस देश की राजधानी क्या है, इन सभी को आपको याद रखना है और हम आपको करवा भी रहे हैं। ताइवान, ताइवान की राजधानी का नाम क्या है? ताइपे और इसकी मुद्रा का नाम है डॉलर। थाईलैंड, थाईलैंड देश की राजधानी क्या है? बैंकॉक। क्या है? बैंकॉक है। और थाईलैंड का जो मुद्रा होता है वो होता है बहत। क्या होता है? बहत। हांगकांग, हांगकांग देश की राजधानी है विक्टोरिया और इसकी मुद्रा है डॉलर। तो क्या क्या हम लोग पढ़ें? जापान का राजधानी टोक्यो, मुद्रा येन। ताइवान की राजधानी ताइपे, मुद्रा डॉलर। थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक, मुद्रा बहत। और हांगकांग की राजधानी विक्टोरिया, इसका मुद्रा डॉलर। मलेशिया, मलेशिया की राजधानी क्या है? कुआलालंपुर। क्या? कुआलालंपुर और इसकी मुद्रा है रिंगिट। दक्षिण कोरिया, और दक्षिण कोरिया का है राजधानी वो है आपका सियोल और उत्तर कोरिया का प्योंगयांग। क्या? प्यांग, प्योंगयांग जो है उत्तर कोरिया का राजधानी। और इन दोनों की मुद्रा के बारे में आपको बता दें तो वॉन। क्या? इन दोनों देश की मुद्रा जो है एक है वॉन है। लिख लीजिएगा आप लोग वॉन। क्या वॉन? अच्छे तरीके से लिख देते हैं वॉन। कहाँ पर जगह है? यहाँ वॉन। वॉन जो है दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया का मुद्रा है। वियतनाम, वियतनाम देश की राजधानी क्या है? हनोई है। क्या है? हनोई है। और इसका मुद्रा क्या है? डाग है। और दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया का जो मुद्रा है वो क्या है? वॉन है। इसको याद रख लीजिएगा। और मलेशिया का जो देश की मलेशिया देश की राजधानी है कुआलालंपुर और इसकी मुद्रा है रिंगित। आगे चलते हैं। कुवैत, कुवैत, कुवैत देश की जो राजधानी है वो है कुवैत सिटी। ये तो नॉर्मल है, आप लोग को याद हो जाएगा। और इसकी मुद्रा की बात करें तो वो है दिनार। कुवैत की राजधानी है कुवैत सिटी और इसकी मुद्रा है दिनार। इराक, इराक की, इराक देश की राजधानी क्या है? तेहरान। और इसका आप लोग को कमेंट करके बताना है जब क्लास ख़त्म हो जाएगा, जब क्लास ख़त्म होगा तब आप लोगों को कमेंट करना है कि ईरान, ईरान देश की मुद्रा क्या है। ईरान देश की जो है मुद्रा आपको कमेंट करके बताना है। क्लास ख़त्म होने के बाद आपको ऑफलाइन कमेंट, क्लास जब ख़त्म होगा उसके बाद आप लोगों को बताना है कि ईरान की मुद्रा क्या होती है। देखते हैं कितने लोग बताते हैं, हम सभी का कमेंट देखते हैं और रिएक्ट भी करते हैं आप लोगों के कमेंट का। तुर्की, तुर्की, तुर्की देश की राजधानी है अंकारा और इसकी मुद्रा होती है लीरा। क्या होती है? तुर्की देश की राजधानी है अंकारा, अंकारा और इसकी मुद्रा है लीरा। इराक, इराक देश की राजधानी है बगदाद। क्या है? बगदाद है और इसकी मुद्रा है दिनार। तो आप लोग ईरान की मुद्रा आप लोगों को कमेंट कर क्लास के बाद आपको बताना है। हम देखते हैं कितने लोग बताते हैं।
इजराइल, इजराइल, इजराइल के, इजराइल देश की राजधानी है जेरूसलम और इसका मुद्रा है न्यू सेकेल। क्या? इजराइल का राजधानी है जेरूसलम और इसका मुद्रा है न्यू सेकेल। लेबनान बेरूत और इसकी मुद्रा है पाउंड। लेबनान बेरूत और लेबनान की देश की मुद्रा है वो है पाउंड है। मालदीव, मालदीव देश की राजधानी है माले और इसकी मुद्रा है मालदीव रुपया। क्या? मालदीव रुपया है इसकी मुद्रा। मालदीव ए, मतलब मालदीव रुपया जो है इसकी मुद्रा है। कतर, कतर देश की राजधानी है दोहा और इसकी मुद्रा है रियाल। तो हम लोग आज के क्लास में क्या क्या पढ़े, राष्ट्रीय उद्यान पढ़े और आपको हम देश की राजधानी और मुद्रा आज आपको कराएं। तो ये सभी जो है आपको याद कर लेना है। कल हम लोग आगे देश की राजधानी और मुद्रा के बारे में पढ़ेंगे और इससे पहले जितने भी क्लास हुए इन सभी क्लास को आप लोग जो है कर लीजिएगा। केवल क्लास आपको करना नहीं है, साथ में साथ आपको याद भी करते रहना है, क्योंकि आपका जो है एग्ज़ाम बहुत कम टाइम होगा। क्योंकि आप लोग को मालूम है कि आपका फिजिकल स्टार्ट होने के तुरंत बाद ही, समझिए कि पाँच से छः दिन में ही आपका रिटन एग्ज़ाम ले लिया जाता है। तो फिजिकल आपके एक मई से स्टार्ट होंगे, तो आप लोग के पास टाइम नहीं है। आप लोग जो है अपनी तैयारी को करते रहिए। सभी क्लासेस आप लोग लीजिए और आप लोग जीके हम पढ़ा रहे वो तो पढ़ पढ़ते ही रहिए, और साथ में साथ जो है एक्स्ट्रा आप लोग अगर आपको किसी बुक से पढ़ना हो तो आप लोग पढ़ सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। आप लोग जितना एक्स्ट्रा पढ़ेंगे आपके लिए बेटर होगा। तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है, क्लास को डेली देखिए और अपने दोस्तों में इसको शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए आप लोग से मिलते हैं कल के क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।